नमस्कार दोस्तो आयरुवेदिक संखला को आगे बढ़ाती हुगे आज हम फिर आपके लिए लिका रहा हैं एक और चमतकारेक और सदी पोधा ये जो आप पोधा देख रहे हैं ये देखिए ये पोधा बहुत ही अच्छा है और और सदी गुणों से भरपूर है दोस्तो ये बहुत इच्छा काम करता है और अनीक बीमारीयों में और बिसे प्राया भाट में जो हमारी हिंदू भाई लोग रहती है कि लोगों के हरे घर आंगन में ये लगाया जाता है उब जाया जाता है हिंदु धर्म में यह बहुत न पौधा बहुत जी पवित्र माना जाता है कहा जाता है कि भगवान विश्णू इस तुलसे के पौधे के जो पत्तियां है उनके बगएर भोजन ग्रहन नहीं करती इसलिए प्राया बैस्टर समधाई के लोग भगवान विश्णू को भोग लगाने के साथ इस तुलसी की पत्तिया भी रखती है दोस्तों ये भगवान विश्णू को जो भोग लगा जाता है उनको ही नहीं ये सब को प्री होता है और सब को ऐसा इसका सिवन भी करना चाहिए खाना खाने के बाद इसकी एक दो पत्ति अगर आप खाते है तो आपके जो मुहें से बद्बू आती है तो बद्बू आने की सिकाथ भी ठीक हो जाती है इसके लाबा मुहें के च्छाले और दातों में कीड़े जो लगती है जो पारिया की सिकाथ है इस ये भी आपके ठीक हो जाती है मात्रे खाना खाने के बाद आपो एक से दो या चार से या पाँच तक पत्ति अगर आप सुबह साम खालते हैं तो मात्रे ये सेबन ही आपकी मुहें सम्द्दी सभी प्रकार की बीमारी उसे ठीक कर देगा अगर आपके दातों में कीरे लगे हुए हैं तो उसको ठीक कर देगा नश्ट कर देगा उनकीरों को अगर पारिया की सिकाथ है तो धीरे धीरे करके वो भी ठीक कर देगा मुझे से बद्बू आ रही है तो इसके सिवन से मुझे से बद्बू आना बंद हो जाएगी इसके अलाबा दोस्तों अगर आप ये घर अंगार में तुलसी लगा रहता है तो इस कहा जाता है कि जो ये तुलसी है वहाँ पर मलेरिया के मच्छर जदा नहीं परपती इसलिए वहाँ घर मलेरिया के रोगों से अधिकतर बचा रहता है दोस्तों इसके साथ साथ ये तुलसी बहुत अच्छा काम करती है स्वास रोग में जी हाँ दोस्तो स्वास लोग में बहुत अच्छा काम है इसका बैसे सभी प्रकार के बुखारों में भी ये काम देता है बुखार है तो काली मिज़ के साथ इसका पत्यों का शिवन कर लेजिए इसके रसका शिवन कर लेजिए अगर बर्लत तया भी छूने काट लिया है तो पर आप इसके पत्यों को रगट देजिए तो जहर खत्म हो जाएगा इसके साथ साथ ये सर्फ के जहर में भी काम आता है जिसको सर्फ ने काटा है वहां पर आप पत्यों के सोरस को पिला देजिए और जहां पर सर्फ ने काटा है उस वहां पर आप इसको चीरे लगा के इस तो यह प्रियोग आपके दमा को स्वास को भी लाप पुछाएगा जी हां दोस्तों जिसको बार-बार स्वास की सिकाथ रहती है दमा फूलने की सिकाथ रहती है थोड़ा चलते फिरती है तो स्वास फूल आती है इन सभी विमानी खत्म करने के लिए और इश्नुपिलिया की जिने सिकाथ है जिने बार-बार जोखाम होनी की सिकाथ है जो हमेशा जोखाम से परिशान रहती है थोड़ी पूरी सबजी खाने पर ही या अन्य धूल धरतकर कहीं जाने पर भी उन्य जोखाम हो जाता है गले में खराच हो जाती है तो ये सब भक्ति इस उपाई को करें फिर दो चमब्सुर्स ले लिए जो अधरक है अधरताजी अधरकी पर पीस ये से लवटी से और पर उसमें जो रस निकले उस दो चमब्स तो रस दे लिजिए और दो चमब्स सहत को भी आप डाले जिए तिनों सख्यम्स को मिला करक अगर आप खाली पिट सुबह साम इसका सिवन करती हैं और उसके बाद 10-15 मेर्ट सक पानी नहीं पीती हैं तो फिर यह प्रयोग आपके दमा को ठीक कर देगा स्वास को ठीक कर देगा और इसके सासा आपके भूग भी बढ़ाएगा गर्मी को भी सांद करेगा लीवर को भी ठीक करेगा और बुखारता आप है वो भी ठीक हो जाएगा और खोन अगर आपका खराब है तो भी ठीक हो जाएगा दोस्तों यह है तुलसी नहीं है यह अमरत ह या कुदरस का बर्दान है इसका उप्योग कीजिए और लाव उठाइए हमें दीजिए जाजात हम फिर मिलते हैं नमस्कार